How to add polygon network on metamask using mobile phone. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप अपने mobile phone में अपने metamask wallet के अंदर polygon network को ऐड कर सकेंगे, यानी कि कोई भी आप नया नेटवर्क अपने metamask के अंदर बहुत ही इजीली ऐड कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करता हूं। स्वागत है आपका EarnSkills के एक और नए फ्रेश वीडियो में। इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको NFT, OpenSea, metamask या फिर earning skill, part time, full time job से रिलेटेड जेन्युइन वीडियोज़ मिलती रहती हैं। तो देखो, आपको metamask के अंदर polygon network ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको अपना metamask एप्लीकेशन तो ओपन करना ही पड़ेगा। जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो ये आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक काम करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने सेटिंग का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा नेटवर्क का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप नेटवर्क के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने तीन चार पाँच नेटवर्क यहाँ पर आपको दिख जाएंगे, लेकिन यहाँ पर आपके सामने polygon Mainnet वाला नेटवर्क नहीं दिखेगा जो कि आपको ऐड करना है। या फिर इसी तरीके से आप किसी भी ब्लॉकचेन का नेटवर्क यहाँ पर बहुत ही ईजिली आप ऐड कर सकते हो। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म सा खुल जाएगा। यहाँ पर आपको अपने नेटवर्क का नेम डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आएगा R P C U R L, chain I D, symbol, block explorer U R L. तो ये सब कहाँ से मिलेगा, उसके लिए यहाँ पर आपको अपना गूगल क्रोम ओपन करना होगा। यहाँ पर हम बैक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना होगा polygon network. जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करेंगे polygon network तो यहाँ पर आपके सामने सबसे फर्स्ट वेबसाइट polygon की ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा add polygon network, इस पर क्लिक करके आपको इसे ओपन कर लेना है। दोस्तों इस वेबसाइट के लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। उस लिंक पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे आना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक स्क्रीनशॉट मिलेगा जिसमें आपको जो भी जानकारी चाहिए वो जानकारी यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर आपको नेटवर्क नेम में यहाँ पर जो भी लिखना है यहाँ पर आपके सामने मिल जाएगा। उसके बाद यूआरएल मिल जाएगा, चैन आईडी मिल जाएगी, सिंबल मिल जाएगा, यहाँ पर आपके सामने ब्लॉक एक्सप्लोरर यूआरएल भी मिल जाएगा। सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। सेम सेम कॉपी करके डायरेक्टली आप उस वाले फॉर्म में जाकर फिल कर देंगे तो यहाँ पर आपका जो है polygon Mainnet network यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर दिख जाएगा polygon यहाँ पर नेटवर्क के नेम में, तो यहाँ पर आपको इसे कॉपी करना है। जैसे आप इसे सिलेक्ट करके यहाँ पर कॉपी करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना metamask ओपन कर लेना है उस फॉर्म को। अब यहाँ पर आपको एक एक करके वहाँ से कॉपी करके लाना है और डायरेक्टली यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। फिर से आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको यूआरएल कॉपी कर लेना है। हम यूआरएल कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको अपने metamask में आ जाना है। आरपीसी यूआरएल की जगह आरपीसी यूआरएल हम पेस्ट कर देंगे।
इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपको सभी ऑप्शन को फिल करना होगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, उसे यहाँ पर आप इजीली यहाँ पर फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आएगा ऐड का बटन, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर ऐड के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका polygon network ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं हमारे सामने polygon Mainnet ऐड हो चुका है। इस तरीके से यहाँ पर आप कोई भी नेटवर्क यहाँ पर आकर ईजिली सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारा था पहले इथेरियम मेन नेटवर्क, यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हमारे सामने आ चुका है इथेरियम मेन नेटवर्क। फिर हम इस पर क्लिक करेंगे वैलेट के ऑप्शन पर, तो नीचे यहाँ पर मुझे मिल जाएगा polygon Mainnet, जो कि अभी मैंने यहाँ पर ऐड किया था। तो हम इसे क्लिक यहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पर polygon Mainnet को ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों I hope आपने सीखा होगा किस तरीके से Polygon Mainnet को यहाँ पर ऐड किया जाता है। और अगर आपको ये वीडियो जरा से भी अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और ऐसे ही जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी आप ऑन कर लीजिएगा।